हेलो दोस्तों नमस्कार, आंत हमारे स्रीर के महत्रपूर्ण आंगों में से एक है, इसकी मदद से भोजन को तोड़ा गलाए जाता है, साथ भोजन से पोशक तयत्वों को अब सोसित करने का कर्च करती है, ऐसे में अगर आंतों में किसी तरह का गणवाड़ी हो जाए, तो इस पेट में दर्द सुजन इत्यादी सामिल है, कुछ लोगों के आंत में गांट होने पर स्रीर में कई तरह के बदलाव नजर आते हैं, जिसे अक्सर लोग नजर अंदाज कर देते हैं, अगर आपकी आंत में गांट पढ़ गई है, तो इसका समय पर इलाज बहुत ही जिरूर तो आए जानते हैं कि आत में गांट पढ़ने पर किस तरह की परसानियां होती है, और हम कैसे जानेगे कि आत में गांट पढ़ गई हैं मीठा खाने का भीए मन głos आत में गांट दो काफी ज़्यादा आदा मन करता है, अगर आ भीड़ेम के बनिकि Τरहिन बहुत femme करा न बहु करता है खुस्त और पर दिन भर के कामकाच के बाद साम को बैक्ती बीना बजा अगर बैक्ती का मूड़ी खराब होने लगते तो एक बार अपने आंतों की ज़ाद जरूर कराएं दरासर पेट के आस-पास किस तरह के परिषानियां होने पर बैक्ती को मेंटल हेल्थ खराब हो होने लगती है इस स्थीति में कई बार बैक्टी को खाने का मन नहीं करता है अगर आपको भी काफी ज्यादा मल त्याग में दिकत्ते हो रही है तो ऐसे में एक बार डॉक्टर की सलाह ले ताकि आपका इलाज सुरू किया हैं तो आप समय पर इसका इलाज कराएं नहीं तो एक अंभीर रूप का धारन कर सकते हैं पेट में फिर आत में गाट होने पर मल त्याग के दोरान कुछ ब्याक्तियों को खुबनाने लगते हैं अगर आपको इस तरह का संके दीख रहें तो एक वाट उटर से अपनी जाच ज प्रसानिया होती हैं तो आप अपने डॉक्टर से जरूर मिलें ताकि समय रहते हैं इलाज हो सके और जो भी गाठ जो पढ़ जाता है आत में यह सब प्रावलम से आपको सामना ना करना पड़े तैंक यू जहीं हमड़े हो ईहाई है जहीं स्तुमीज औरे तैंक रहे हाँ है वड़े मिलेगा हैं वड़े है smellingैता हैं